हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सेशन में आप सभी का। आज के इस सेशन में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक फिजिक्स का डिस्कस करने जा रहे हैं और वो टॉपिक है ट्रांसपोर्ट फिनोमेना। जी हाँ, बहुत इम्पॉर्टेंट लेकिन बहुत आसान है, पर कई बार जानकारी ना होने की वजह से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। इसलिए आइए हम आज डिस्कस करते हैं ट्रांसपोर्ट फिनोमेना बहुत ही आसान तरीके से बिना डिले किए हुए। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होता है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं डिस्कशन ट्रांसपोर्ट फिनोमेना का। फ्रेंड्स, आपने छोटी क्लासेस से ही पढ़ा होगा अलग अलग टर्म, और इस चैनल पे भी आपको वीडियो मिलेंगे इससे रिलेटेड। जैसे हम लोगों ने कंडक्शन की भी बात की है, अच्छे से छोटी क्लास से ही आप पढ़ते हैं। viscosity से रिलेटेड तो फुल वीडियो मैंने इस चैनल पर दे रखा है, अगर आपको कोई डाउट है तो आप उस वीडियो को देख लीजिए एक बार। और एक और डिफ्यूजन टर्म है ना, तो viscosity जिसे हिंदी में आप कहेंगे श्यानता, है ना, viscosity यानी श्यानता, अच्छे से आप परिचित हैं श्यानता से भी, कंडक्शन यानी कि चालन से भी आप परिचित हैं, और डिफ्यूजन यानी विसरण से भी आप परिचित हैं। यहाँ शॉर्ट में हम आपको बताएं कि श्यानता क्या था। श्यानता में आप पढ़ते थे कि किसी भी फ्लूइड, फ्लूइड यानी जिसमें फ्लो करने का गुण हो, है ना, तो लिक्विड और गैस दोनों ही फ्लूइड होते हैं। यहाँ हम ट्रांसपोर्ट फिनोमेना गैसेस के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अगर किन्हीं दो लेयर्स के बीच, फ्लूइड के दो लेयर्स के बीच रिलेटिव वेलोसिटी हो, रिलेटिव मोशन हो, सापेक्ष गति होती है, ठीक है, तो इन दोनों लेयर्स के बीच एक बैकवर्ड ड्रैग लगता है, खिंचाव लगता है, वही श्यानता से रिलेटेड होता है। यानी जो फ्रिक्शन, फ्रिक्शन यानी घर्षण जो सॉलिड के केस में काम करता है, फ्लूइड के केस में इसकी viscosity यानी श्यानता उसी से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स यहाँ इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है कि viscosity तभी काम करती है जब दो लेयर्स के बीच रिलेटिव मोशन हो, यानी एक लेयर और दूसरी लेयर के वेलोसिटी में डिफरेंस हो, ठीक है। अच्छा, वेलोसिटी किससे रिलेटेड होती है? मोमेंटम से, है ना। वेलोसिटी अगर v है और mass of the particle m है तो mv is the momentum, है ना। अब अगर एक लेयर और दूसरी लेयर के वेलोसिटी में डिफरेंस है तो इसका मतलब दोनों में मोमेंटम में डिफरेंस आएगा। तो वेलोसिटी का डिफरेंस रिलेटेड है मोमेंटम से, यानी कहीं ना कहीं जो viscosity है उसका रिलेशन किससे होगा? मोमेंटम से होगा, ठीक है। तो हम ट्रांसपोर्ट फिनोमेना में इसे यूज करेंगे। तो viscosity क्या है आप जानते हैं, किसी डाउट के लिए इसी चैनल पर वीडियो है उसको आप देखेंगे। और यहाँ हमने क्या देखा, viscosity जिसका रिलेशन है अलग अलग लेयर्स के बीच और जो वेलोसिटी है उसके डिफरेंस से, यानी कहीं ना कहीं वो मोमेंटम से रिलेटेड होगा। तो फ्रेंड्स जो ट्रांसपोर्ट फिनोमेना है वो तीन जो फिनोमेना है उनको इंक्लूड करता है और इन तीनों को मिलाकर के हम ट्रांसपोर्ट फिनोमेना उसको बोलेंगे। एक तो हमारा फिनोमेना ऑफ viscosity होगा, ठीक है, फिनोमेना ऑफ viscosity यानी श्यानता पहला होगा, और ये किससे रिलेटेड है friends, difference of velocity between the layer, यानी ये मोमेंटम से, संवेग से रिलेटेड है, है ना। तो viscosity Phenomenon जो है वो किसको ट्रांसपोर्ट करेगा, किसको ट्रांसफर करेगा एक जगह से दूसरी जगह, तो ये मोमेंटम को ट्रांसफर करेगा, मोमेंटम संवेग को ट्रांसफर करेगा, ठीक है। ये चीज आपको क्लियर हो गया कि किसको ये ट्रांसफर करेगा, मोमेंटम को। कौन सा phenomena, phenomenon of viscosity. Transport phenomena में तीन फिनोमेना आएँगे, एक तो viscosity आएगा, एक कंडक्शन आएगा, फिनोमेना ऑफ कंडक्शन यानी चालन, और तीसरा डिफ्यूजन, जिसमें से फिनोमेना ऑफ viscosity किसका ट्रांसपोर्टेशन करेगा, किसको फ्लो कराएगा, तो वो मोमेंटम को फ्लो कराएगा, संवेग को, ठीक है। क्यों संवेग आया वो मैंने एक्सप्लेन किया भी आपको। फिर आप आइए कि दूसरा जो हमने बात की फिनोमेना ऑफ कंडक्शन यानी चालन की बात की, तो फ्रेंड्स चालन भी आप छोटी क्लासेस से ही पढ़ रहे हैं। आपने क्या देखा था, जो हीट फ्लो के मोड होते हैं, तीन मोड आपने पढ़े, conduction, convection and radiation, conduction, convection and radiation, ठीक है। यही तीन में से पहला है आपका, जिसे हम नाम दे रहे हैं यहाँ पर कंडक्शन यानी चालन, इसी से रिलेटेड है ट्रांसपोर्ट फिनोमेना में जो दूसरा पॉइंट हम देख रहे हैं, फिनोमेना ऑफ कंडक्शन। तो फ्रेंड्स कंडक्शन में आपने क्या पढ़ा है कि जो मीडियम के पार्टिकल्स हैं वो अपनी जगह नहीं छोड़ते हैं, बल्कि अपनी ही पोजीशन में वो ऑसिलेट करते हैं और एक दूसरे को कांटेक्ट करके टच के थ्रू एनर्जी का, हीट का ट्रांसफर करते हैं, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि फिनोमेना ऑफ कंडक्शन की जो हम लोग बात करेंगे यानी ट्रांसपोर्ट फिनोमेना का जो दूसरा पॉइंट है फिनोमेना ऑफ कंडक्शन, उसमें हम क्या देखेंगे कि कैसे मटेरियल पार्टिकल्स एक दूसरे को टच करके हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ हीट का ट्रांसफर ट्रांसफर करते हैं। यानी इस ट्रांसपोर्ट फिनोमेना का जो दूसरा पॉइंट है फिनोमेना ऑफ कंडक्शन, वो किसका ट्रांसफर दिखाता है, वो दिखाता है ट्रांसफर ऑफ थर्मल एनर्जी को, ठीक है। viscosity ने किसका दिखाया, उसने दिखाया ट्रांसफरेंस ऑफ मोमेंटम। फिर हमें आपका जो कंडक्शन है, Phenomenon ऑफ कंडक्शन, वो क्या दिखाता है? ट्रांसफरेंस ऑफ थर्मल एनर्जी को दिखाता है। यानी कि फर्स्ट वाला जो Phenomenon ऑफ viscosity है उसके लिए जो लेयर्स हैं उनके बीच में वेलोसिटी का डिफरेंस होना चाहिए, यानी रिलेटिव वेलोसिटी होगा तभी viscosity आएगी। इसी तरीके से कंडक्शन, Phenomenon ऑफ कंडक्शन में हीट का ट्रांसफर तभी होगा जबकि मटेरियल के पार्टिकल्स के बीच में, यानी गैस के अलग-अलग पार्ट में टेम्परेचर अलग-अलग होगा। अगर अलग टेम्परेचर नहीं होगा, सब जगह एक ही टेम्परेचर होगा, तो कोई भी कंडक्शन फिनोमेना नहीं होल्ड करेगा, वहाँ पे कंडक्शन नहीं होगा बिना टेम्परेचर डिफरेंस के। तो पहला वाला आपका रिलेटेड है वेलोसिटी के डिफरेंस से, Phenomenon ऑफ viscosity मोमेंटम से रिलेटेड है, इसका मतलब वेलोसिटी से रिलेटेड है। दूसरा वाला रिलेटेड है आपका जो Phenomenon ऑफ कंडक्शन है वो टेम्परेचर के डिफरेंस से, यानी जो गैसियस आपने बॉडी ले रखी है, गैस ले रखा है, उसके अलग-अलग पार्ट में टेम्परेचर अलग-अलग होगा, तभी Phenomenon ऑफ कंडक्शन होल्ड करेगा। और फ्रेंड डिफ्यूजन भी आपने कई जगहों पर पढ़ा है। डिफ्यूजन में आपने क्या पढ़ा, मान लीजिए आप कोई कंटेनर ले रहे हैं और इस कंटेनर के अंदर आपने किसी गैस को फिल कर रखा है। अब उस कंटेनर के अंदर अलग-अलग पार्ट में अगर गैस की डेंसिटी अलग-अलग हो जाए, ये कंटेनर है, मान लीजिए इसमें इस पार्ट में गैस के पार्टिकल बहुत पास-पास हैं, ठीक है, और दूसरे पार्ट में गैस के पार्टिकल्स दूर दूर हैं, यानी यहाँ पे डेंसिटी कम है, और इसको फ्री छोड़ दें तो आप देखते हैं ऑटोमेटिक यहाँ के पार्टिकल जहाँ पे डेंसिटी कम है, जहाँ पे घनत्व कम है, उस कम डेंसिटी की तरफ, कम घनत्व की तरफ ज्यादा डेंसिटी वाले पार्टिकल अपने आप मूव करते हैं, चलने लगते हैं। इसी को आप कहते हैं डिफ्यूजन यानी विसरण, ठीक है। तो यहाँ किसका डिफरेंस किसका था? पार्टिकल, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, यानी पार्टिकल डेंसिटी अलग-अलग थी, और अगर पार्टिकल डेंसिटी में डिफरेंस होगा तो ही डिफ्यूजन प्रोसेस होगा। और डिफ्यूजन प्रोसेस क्या करता है, ये तब तक होता है जब तक कि पूरी बॉडी में जो मटेरियल पार्टिकल की डेंसिटी है वो एक सी ना हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर, अ, किस चीज का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, जो डिफ्यूजन फिनोमेना आपने देखा है फ्रेंड्स, उसमें ट्रांसपोर्टेशन किस चीज का हो रहा है इस ट्रांसपोर्ट फिनोमेना में, यहाँ पे मॉलिक्यूल्स एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहे हैं। तो Phenomenon ऑफ डिफ्यूजन जो आपने लिया है, यानी थर्ड जो पॉइंट है Phenomenon ऑफ डिफ्यूजन, इसमें मास या नंबर ऑफ पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। तो इसमें क्या है, this results in the movement of the molecules from region of higher value of N, यानी जहाँ पे ज्यादा पार्टिकल डेंसिटी है वहाँ से जहाँ पे कम पार्टिकल डेंसिटी है उस तरफ ट्रांसपोर्टेशन होता है, ट्रांसफेरेंस होता है पार्टिकल्स का, है ना, मॉलिक्यूल्स का, मास का ट्रांसफर होता है। और ये तीन मिलकर के एक साथ जब होते हैं तो इसी को हम कहते हैं, तीनों को मिला करके ट्रांसपोर्ट फिनोमेना। तो फ्रेंड्स ये तो शॉर्ट में हमने देखा, यानी तीन मिला दीजिए, phenomena of viscosity, phenomena of conduction and phenomena of diffusion. तो ये तीनों को एक साथ मिला करके हम कहते हैं ट्रांसपोर्ट फिनोमेना। ठीक है, अब क्यों आया पहला वाला फिनोमेना ऑफ viscosity, वो क्यों आता है? मोमेंटम का ट्रांसफेरेंस करता है, वेलोसिटी डिफरेंस होता है जब uh, किसी गैस गैस के अंदर एक पार्ट से दूसरे पार्ट के बीच में जब वेलोसिटी का डिफरेंस होता है तब हमें मिलता है फिनोमेना ऑफ viscosity. दूसरा वाला कंडक्ट फिनोमेना ऑफ कंडक्शन, जब गैस के एक पार्ट से दूसरे पार्ट के बीच टेम्परेचर का डिफरेंस होता है तब मिलेगा। फिनोमेना ऑफ डिफ्यूजन कब मिलता है? जब पार्टिकल डेंसिटी में डिफरेंस आता है तब आपको मिलता है फिनोमेना ऑफ डिफ्यूजन। तो फ्रेंड्स इसमें हम थोड़ा सा और आपको शॉर्ट में बताएंगे, स्टार्टिंग हम कहाँ से करना चाह रहे हैं, मैक्सवेल के डिस्ट्रीब्यूशन लॉ से। कहीं कहीं इसकी जरूरत पड़ती है, अगर आपको जितना मैंने बताया उतना ही सफिशिएंट है तो आप उतना ही लिखें जहां पर पूछा जा रहा है, लेकिन ये चीजें भी जो हम बता रहे हैं इसकी भी आपको जरूरत समझने के लिए पड़ सकती है। तो शॉर्ट में मैं ये भी बता देती हूँ कि Maxwell law of distribution of velocity आपने सुन रखा होगा thermodynamics में, बहुत ही ये फेमस है, बहुत ये वाला डिस्ट्रीब्यूशन लॉ। तो मैक्सवेल ने जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स का डिस्ट्रीब्यूशन किया, जो गैस बॉडी है, गैसियस बॉडी के अंदर नंबर ऑफ पार्टिकल्स का डिस्ट्रीब्यूशन वेलोसिटी के अकॉर्डिंग किया था। ठीक है, अब इसमें ये देखिए four pi C square D C, अगर इसको आप एक साथ लें तो कुछ आप स्फीयर है ना, गोला, सर्कल नहीं गोले की बात करें तो वेलोसिटी का एक स्फीयर अगर आप, अगर आप बनाएं जिसका रेडियस हो सी, तो इसके सरफेस एरिया कितना होगा, फोर पाई सी स्क्वायर, है ना। और अगर इसको हम थोड़ी सी इसकी थिकनेस यहाँ से बढ़ाएं डी सी, तो ये जो थिकनेस बढ़ाने पर ये वॉल्यूम वाला, इस शेडेड वाला पार्ट का जो वॉल्यूम आएगा, ये जो हम शेडेड कर रहे हैं, इसका अगर हम वॉल्यूम लिखें फ्रेंड्स, तो ये वॉल्यूम क्या होगा, फोर पाई सी स्क्वायर, ये जैसे area of base into height है ना, इस फॉर्मूले को लगा दें तो हाइट कौन सा, ये वाला हाइट है ना, तो एरिया ऑफ बेस आप four pi C square into height ये वाला लगाएं तो four pi C square D C ये हम लेंगे तो ये शेडेड वाले पार्ट का वॉल्यूम आ जाएगा। ठीक है, अब इसी पार्ट को हम सी जो पार्टिकल की वेलोसिटी है उसको तीन पार्ट में अगर हम लिखें, जो सी है उसको यू वी डब्ल्यू के टर्म्स में लिखें तो डी सी को हम तीन पार्ट्स में लिखेंगे, D U dV और dW, ठीक है। तो C के टर्म्स में अगर हम निकालते हैं वॉल्यूम तो ये आता है, लेकिन U V W के टर्म्स में इसी वॉल्यूम को निकालेंगे तो du dV into D W ये आएगा, यानी ये दोनों टर्म बराबर आएँगे। अब अगर ये टर्म्स हमारे बराबर आ रहे हैं तो जो मैक्सवेल की इक्वेशन आई है उसमें four pi C square D C की जगह डी यू डी वी और डी डब्ल्यू हम लिख सकते हैं। तो जैसे ही हम four pi C square D C की जगह D U into D V into D W लिखेंगे फ्रेंड्स, तो क्या हो जाएगा, आप देखिए इक्वेशन अपने नए फॉर्म में आ जाता है। इक्वेशन ने इस फॉर्म में लिख लिया हमने। अब यहाँ सी क्या था, सी जो है आरएमएस वेलोसिटी थी, तो सी और U V W X Y और जेड डायरेक्शन में वेलोसिटी के कंपोनेंट्स थे, है ना। इसका मतलब क्या है, सी और यू वी डब्ल्यू का एक ये रिलेशन हो, होता है। तो जहां पे सी स्क्वायर आया था उसकी जगह हम ये नया रिलेशन भी लिख सकते हैं। तो जैसे ही हम ये नया रिलेशन लिखेंगे हमें इस फॉर्म में इक्वेशन मिल गया। अब यहाँ यू वी और डब्ल्यू क्या है, ये पार्टिकल की गैस के जो पार्टिकल्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, उनकी एक्स वाई और जेड डायरेक्शन में वेलोसिटी है, लेकिन ये टोटल वेलोसिटी है। टोटल वेलोसिटी में दो कंपोनेंट्स होते हैं शामिल, और वो कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं। एक कंपोनेंट तो होता है फ्रेंड्स जो रैंडम थर्मल वेलोसिटी यानी थर्मल एनर्जी की वजह से जो रैंडमली मॉलिक्यूल मूव करता है, और एक होता है मास वेलोसिटी। मास वेलोसिटी का मतलब क्या है, पूरी कंटेनर के अंदर जो गैस हमने ले रखा है, इस गैस के सारे मॉलिक्यूल यानी पूरी कंटेनर को ही हम मूव करा रहे हैं, आप ये समझ लीजिए, यानी इसके अंदर मॉलिक्यूल्स अपना मोशन कर रहे हैं, वो तो है रैंडम थर्मल वेलोसिटी। और एक है कि हम पूरे कंटेनर को अगर मूव कराएं किसी डायरेक्शन में तो सारे पार्टिकल्स में एक्स डायरेक्शन में सारे पार्टिकल की velocity u naught, Y direction में we not और डब्ल्यू डायरेक्शन में डब्ल्यू नॉट, हम ऐसा लिख सकते हैं वेलोसिटी। यानी एक साथ सारे पार्टिकल्स जो मिल करके मोशन कर रहे हैं उसको हम मास वेलोसिटी कहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मास वेलोसिटी को हम सारे पार्टिकल्स का एक सा भी हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि मान लीजिए इस पार्ट में यहाँ के पार्टिकल्स की मास वेलोसिटी एक सी, यहाँ के पार्टिकल्स की मास वेलोसिटी एक सी और इन पार्टिकल्स की मास वेलोसिटी एक सी हो, ऐसा भी हो सकता है, यानी पार्ट पार्ट में भी आ सकता है। जैसा कि हम लोगों ने अभी viscosity वाले केस में देखा, और जो पहले भी मैंने viscosity का वीडियो दिया है वहां पे मैंने viscosity को फुल्ली एक्सप्लेन किया है, वहां आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने बार बार वहां क्या कहा कि जो एक पहली लेयर है फ्लूइड की उसकी वेलोसिटी बहुत कम, उसके ऊपर की लेयर के सारे पार्टिकल्स उससे ज्यादा वेलोसिटी से, फिर इस लेयर में और ज्यादा वेलोसिटी से।
तो आप देखिए इस लेयर के सारे पार्टिकल एक वेलोसिटी पे, ये एक वेलोसिटी पे, ये एक वेलोसिटी पे है, तो ये सारे पार्टिकल की मास वेलोसिटी एक होगी, इनकी मास वेलोसिटी दूसरी होगी, इनकी मास वेलोसिटी अलग होगी। यानी पूरे कंटेनर के सारे मॉलिक्यूल की सेम मास वेलोसिटी भी हो सकती है और या मास वेलोसिटी में जो टोटल गैस का सिस्टम है वो अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग भी आ सकती है। तो अगर सारे पार्टिकल्स की मास वेलोसिटी सेम आ रही है, ठीक है, यानी U naught V naught W naught है, तो हम और random thermal velocity, total velocity क्या थी यू वी डब्ल्यू और मास वेलोसिटी है U naught V naught W naught, तो हम रैंडम थर्मल वेलोसिटी कैसे निकाल सकते हैं, टोटल में से मास वेलोसिटी माइनस कर दीजिए तो रैंडम थर्मल वेलोसिटी आ जाएगी। तो एक्स डायरेक्शन की रैंडम थर्मल वेलोसिटी, वाई की और जेड की, तीनों लिख लिया। अब इनको अगर हम सिंगल एक टर्म देना चाहें तो हम इस तरह से ले सकते हैं। ये आपकी random thermal velocity X direction में, वाई डायरेक्शन में और जेड डायरेक्शन में, ये हम यहाँ पे तीनों लिख सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पे मैक्सवेल इक्वेशन जो हम लोगों ने ऊपर डिराइव किया था फ्रेंड्स, उसमें से हम बिना मास वेलोसिटी, यानी हम मास वेलोसिटी को इग्नोर करके यहाँ से हम मास वेलोसिटी ना लेना चाहें, मास वेलोसिटी को बिल्कुल भूल करके सिर्फ रैंडम थर्मल वेलोसिटी के बेस पर निकालना चाहें, तो ये जो यू वी डब्ल्यू है उनको हम इनसे रिप्लेस करेंगे, ठीक है। लेकिन कब रिप्लेस करेंगे वो एक कंडीशन होगी। अभी जब हम रिप्लेस करेंगे तो यही इक्वेशन आपको इस फॉर्म में यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ये रिप्लेसमेंट तभी होल्ड करेगा जब जो U V W, U naught V naught W naught, यानी कि जो मास वेलोसिटी है गैस पार्टिकल्स के और टोटल टेम्परेचर पूरे गैस सिस्टम का और पार्टिकल डेंसिटी यानी number of particle per unit volume पूरे गैस सिस्टम में, वो पूरी जगह पे यानी कंटेनर के अंदर पूरे कंटेनर में ये वैल्यू सेम हो तभी ये रिप्लेसमेंट होल्ड करेगा। यानी जो इक्वेशन ये वाली आई है जो कि हमने सिर्फ थर्मल मोशन के बेस पर लिया है, जहां मास वेलोसिटी हमने इग्नोर किया है, तभी होल्ड करता है जब ये टर्म्स पूरे गैसियस सिस्टम के लिए सेम हो। लेकिन अगर गैस कंटेनर के अंदर अलग-अलग पार्ट में हमें टेम्परेचर अलग-अलग मिले या नंबर डेंसिटी यानी पार्टिकल पर यूनिट वॉल्यूम अलग मिले या कि ये मास वेलोसिटी अलग मिले, तो ये रिलेशन होल्ड नहीं करता। इस केस में हम क्या कहते हैं, हमारा गैसियस सिस्टम इक्विलिब्रियम में नहीं है। यानी जब तक इक्विलिब्रियम में है तभी तक आपका जो मैक्सवेल ने पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन दिया था, मैक्सवेल का पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन मास वेलोसिटी को हटाते हुए सिर्फ रैंडम थर्मल वेलोसिटी पर होल्ड करता है।
जब तक हमारा गैसियस सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, यानी ये टर्म्स पूरे गैसियस सिस्टम के लिए सेम है। अगर ये टर्म गैसियस सिस्टम में पूरी जगह पर, हर जगह पर सेम नहीं है, यानी हमारा गैस जो है, गैसियस सिस्टम जो है, gas is not in equilibrium state. और जब गैस इक्विलिब्रियम में नहीं होगा तो क्या होगा, वहाँ थ्री पॉसिबिलिटीज होंगी, ठीक है। और थ्री पॉसिबिलिटीज किस बेस पर, अगर वेलोसिटी में डिफरेंस है तो पहली पॉसिबिलिटी जो हम लोगों ने पढ़ी थी viscosity यानी श्यानता हमें मिलेगी। अगर टेम्परेचर में डिफरेंस है तो हमें दूसरी पॉसिबिलिटी कंडक्शन यानी चालन मिलेगा। अगर पार्टिकल डेंसिटी में डिफरेंस है तो तीसरी पॉसिबिलिटी यानी कि हमें डिफ्यूजन, विसरण मिलेगा, ठीक है। और ये भी हो सकता है तीनों डिफरेंस, तीनों में डिफरेंस हो तो हमें तीनों एक साथ भी मिल सकते हैं फिनोमेना, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि there are three possibilities occurring singly और जॉइंटली। ये अलग-अलग भी, सिंगल सिंगल भी मिल सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि किन किन चीजों का डिफरेंस मिल रहा है गैसियस सिस्टम के अंदर, और ये हमें जॉइंटली भी मिल सकते हैं। और इन तीनों फिनोमेना को हम साथ में क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट फिनोमेना। तो पहला क्या था हमारा, वेलोसिटी में डिफरेंस की वजह से हमें क्या मिल रहा है, हमें मिल रहा है phenomena of viscosity. The component of velocity is u naught, v naught, w naught may not have the same value in all part of the gas, है ना। और अगर ये सेम नहीं होगा तो क्या होगा, this will result, this will result in relative motion of the gas layers with respect to one another. और जो रिलेटिव मोशन होता है उसे हम क्या कहते हैं, फिनोमेना ऑफ viscosity, ठीक है। एंड द सेकंड जो ट्रांसपोर्ट फिनोमेना है यानी phenomena of conduction. The temperature of gas may not be same throughout. This result in the transference of thermal energy from the region of higher to lower temperature, ठीक है। उच्च तापमान से निम्न तापमान की तरफ ऊर्जा जाएगी, ऊष्मीय ऊर्जा, है ना। This gives rise to phenomena of conduction. और थर्ड क्या है, the number of molecules per CC यानी particle density, molecular density that is N, है ना, may not be same throughout the volume of the gas. पूरे गैस के आयतन में जो मॉलिक्यूलर डेंसिटी है वो सेम नहीं हो सकती है। This result in the movement of the molecules from the region of higher value of N to the lower value of N, है ना। This gives rise to phenomena of diffusion. From the above discussion it is clear that transport of momentum, है ना, पहले वाले से कहां से, फिनोमेना ऑफ viscosity से ट्रांसपोर्ट ऑफ मोमेंटम होता है। एंड दूसरा ट्रांसपोर्ट ऑफ एनर्जी कहां से होगा, फिनोमेना ऑफ कंडक्शन से होगा, ठीक है। एंड तीसरा द ट्रांसपोर्ट ऑफ मास, है ना, मास यानी किससे होगा, डिफ्यूजन से होगा, ठीक है।
Phenomena of mass जो थर्ड है, है ना, रिप्रेजेंट द viscosity. ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? जो ट्रांसपोर्ट ऑफ मोमेंटम है वो viscosity को रिप्रेजेंट करता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ एनर्जी कंडक्शन को रिप्रेजेंट करता है, and transport of mass represent करता है डिफ्यूजन को रिस्पेक्टिवली, है ना। These are called transport phenomena. From the thermodynamics point of view, the transport phenomena are irreversible. ये रिवर्सिबल नहीं होते हैं। The transport phenomena occur due to the thermal agitation of molecules. उसमें उष्म, ऊष्मीय ऊर्जा आती है, उसकी वजह से ट्रांसपोर्ट फिनोमेना हमें मिलता है, क्योंकि ऊष्मीय ऊर्जा की वजह से जो मॉलिक्यूल्स हैं पार्टिकल के अंदर वो मूव करते हैं और उसकी वजह से ट्रांसपोर्ट फिनोमेना मिलता है। जो आगे के वीडियोस में हम डिटेल स्टडी जो करने वाले हैं phenomena of viscosity, phenomena of conduction और फिनोमेना ऑफ डिफ्यूजन का, वहाँ आप देखेंगे कि थर्मल एनर्जी की वजह से जब मॉलिक्यूल मोशन करते हैं उसी की वजह से हमें ट्रांसपोर्ट फिनोमेना मिलता है। The molecule in a particular layer are associated with certain value of velocity, components, temperature and molecular density. They tends to minimize the difference, है ना। जो सिस्टम है उसकी एक टेंडेंसी होती है कि वो जो डिफरेंस है वेलोसिटी का, टेम्परेचर का और पार्टिकल डेंसिटी का, उसको मिनिमाइज करने की, कम से कम करने की कोशिश करता है। इसीलिए तो viscosity है, इसीलिए तो कंडक्शन है, इसीलिए तो डिफ्यूजन हो रहा है, जिससे डिफरेंस कम हो जाए। और तब तक ये फिनोमेना होते हैं जब तक डिफरेंस बिल्कुल खत्म नहीं हो जाता। जैसे हीट फ्लो तब तक करती है जब तक पूरे सिस्टम में टेम्परेचर एक सा नहीं हो जाता, है ना। इसी तरह से viscosity, इसी तरीके से डिफ्यूजन भी। The molecules actually possess large velocity, whereas these phenomena of viscosity, conduction and diffusion are comparatively slow. क्या ऑब्जर्व किया गया कि जो थर्मल एनर्जी की वजह से मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं, बहुत तेजी से मूव करते हैं, लेकिन जो हमें कंडक्शन और आपका viscosity और डिफ्यूजन फिनोमेना मिलता है वो उसके कंपैरिजन में बहुत स्लो होता है। तो ये स्लो होने का रीजन क्या है? This anomaly is explained on the fact that molecules frequently collide. Molecules एक दूसरे के साथ तेजी से कोलिजन करते हैं, उसी कोलिजन की वजह से जो viscosity की वजह से मोमेंटम का ट्रांसफरेंस या कंडक्शन की वजह से हीट का ट्रांसफरेंस या डिफ्यूजन की वजह से मास का ट्रांसफरेंस उतना फास्ट नहीं होता है जितनी तेजी से मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं। जैसे मॉलिक्यूल थोड़ी दूर जाएगा और दूसरे मॉलिक्यूल से कोलिजन करता है, है ना, तो उस कोलिजन की वजह से वहीं पर एनर्जी का ट्रांसफरेंस हो जाता है और वो फिर अपने जीरो वैल्यू पे आ जाता, फिर आगे चलता है। और इसका रिजल्ट क्या होता है?
कि जो viscosity है, जो कंडक्शन है, जो डिफ्यूजन है, उसका प्रोसेस स्लो हो जाता है as compare to thermal motion of the molecules, है ना। यानी मेन कॉज क्या है, frequent collision between the molecules, यही इसका कारण होता है। Therefore the transport phenomena are basically governed by the mean free path, है ना। कोलिजन ने क्या किया कि जो रैंडम मोशन, जो थर्मल मोशन मॉलिक्यूल का बहुत ज्यादा है, लेकिन कोलिजन की वजह से viscosity, कंडक्शन और डिफ्यूजन स्लो हो गया। अब जब ये प्रोसेस स्लो हो गया तो उसका कारण क्या था, कोलिजन। और कोलिजन किससे रिलेटेड होता है, मीन फ्री पाथ से। मीन फ्री पाथ से आप अवेयर होंगे, अगर आपको जानकारी नहीं है फ्रेंड्स तो आप कमेंट में लिखिए, मैं अलग से आपको मीन फ्री पाथ डिटेल में बताऊँगी। अभी आप इतना समझ लीजिए, गैस में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं और ये मूव करते एक दूसरे से टकराते रहते हैं। तो दो सक्सेसिव कोलिजन के बीच जो एवरेज डिस्टेंस मूव करता है मॉलिक्यूल, है ना, दो क्रमागत जो टक्कर के बीच में जो हमारा मॉलिक्यूल जितना डिस्टेंस मूव करता है, एवरेज डिस्टेंस, है ना, औसत दूरी जो चलता है दो टक्कर के बीच, उसी को हम कहते हैं मीन फ्री पाथ, है ना। और कोलिजन की वजह से ही कंडक्शन आपका, आपका viscosity, आपका डिफ्यूजन, ये प्रोसेस स्लो हो रहे हैं। और कोलिजन का रिलेशन किससे है, मीन फ्री पाथ से है। यानी मीन फ्री पाथ एक्चुअली जो कंट्रोल कर रहा है वो viscosity, कंडक्शन और डिफ्यूजन को, है ना। तो इसलिए क्या कहा गया, therefore the transport phenomena are basically governed by the mean free path lambda of the molecule. A molecule moving through a free path lambda is actually transferring momentum, energy and mass through a distance lambda. जो मॉलिक्यूल यहाँ से मूव करता है, लैम्डा डिस्टेंस चला और दूसरी टक्कर इसकी लगी यहाँ पर, है ना, तो ये मूव करने वाला मॉलिक्यूल ही तो, अगर ये मॉलिक्यूल यहाँ से यहाँ गया तो इसने viscosity के केस में इसने किसको ट्रांसफर किया, मोमेंटम को, है ना। जब viscosity का केस था किससे रिलेटेड था, मोमेंटम से, तो मोमेंटम का ट्रांसफर हुआ। इसने कंडक्शन के केस में एनर्जी का ट्रांसफर किया और इसने डिफ्यूजन के केस में मास का ट्रांसफर किया। कितने डिस्टेंस तक, लैम्डा डिस्टेंस। यहाँ का मॉलिक्यूल यहाँ गया, लैम्डा डिस्टेंस पर टकराया, तो लैम्डा डिस्टेंस पे जाकर, यानी मीन फ्री पाथ जितनी डिस्टेंस पे जाकर के इसने मोमेंटम का, मास का और एनर्जी का ट्रांसफर किया। यानी हमने यहाँ क्या देखा कि viscosity या कंडक्शन, कंडक्शन और आपका डिफ्यूजन, ये सो स्लो प्रोसेस क्यों है, सो स्लो प्रोसेस होने का कारण है कोलिजन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स, और कोलिजन रिलेटेड है, कोलिजन का संबंध आता है कहाँ से, मीन फ्री पाथ से, यानी दो सक्सेसिव कोलिजन के बीच की एवरेज डिस्टेंस, औसत दूरी दो क्रमागत टक्करों के बीच की। तो ये लैम्डा जो मीन फ्री पाथ है ये गवर्न करता है इस ट्रांसपोर्ट फिनोमेना को। The transport phenomena Occur only in non equilibrium state of the gas. हम लोगों ने स्टार्टिंग से यही डिस्कस किया है कि जब नॉन इक्विलिब्रियम होगा तभी आपको ये तीनों फिनोमेना यानी viscosity, diffusion एंड कंडक्शन मिलते हैं, यानी नॉन इक्विलिब्रियम में ही आपको ट्रांसपोर्ट फिनोमेना मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, ट्रांसपोर्ट फिनोमेना में आज इतना ही। viscosity, कंडक्शन और डिफ्यूजन, इसकी डिटेल स्टडी के लिए हमारे साथ आगे के वीडियोस में बने रहिएगा। कोई अलग जानकारी के लिए जो इस टॉपिक पे आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखिए, मैं उस पर आपके साथ जुड़ करके नए वीडियो के साथ आपको कोशिश करूंगी कि जानकारी जल्दी से जल्दी उपलब्ध करा दी जाए। आज के वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।